नमस्कार फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि खाद कैसे बनाते हैं अपने घर पर। किचन वेस्ट यानी रसोई घर से जो हमें मिलती है, सब्जियों के छिलके हो गए, फलों के छिलके हो गए, अंडे के छिलके हो गए या गोबर भी उपलब्ध है, तो इन सबको मिला करके जो खाद बनता है उसे ही हम लोग vermicompost कहते हैं। लेकिन vermicompost में एक चीज़ मिलाया जाता है जो है केंचुआ। वो मार्केट में अवेलेबल होता है, आप ख़रीद करके उसमें डाल भी सकते हैं। लेकिन मैं जो खाद बना करके आपको दिखाऊंगी वो बिना केंचुए का दिखाऊंगी, तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। बिना स्किप किए आप लास्ट तक बने रहिए इस वीडियो में। इस वीडियो में आप देखेंगे कि बहुत ही आसान तरीके से मैंने सब्जियों के छिलकों से और गोबर को मिक्स करके किस तरीके से घर में ही vermicompost बनाया है। और एक खाद और मैं बना करके दिखाऊंगी। आप घर में अपने पूजा करते होंगे, मैं भी करती हूँ, और जो पूजा की सामग्री निकलती है जैसे फूल हो गया, फल हो गए, धूप हो गया, मतलब जो भी सामग्री जो निकलती है उसे हम लोग प्रवाहित करते हैं। तो प्रवाहित ना करके जो हम लोग खाद बनाते हैं वो खाद मैं आपको बना करके दिखाऊंगी। इससे आपको फ़ायदा होगा। आपके यहाँ भी पूजा की जो सामग्री निकलती है तो उसे आप फेंकिएगा नहीं, आप भी यूज करिएगा, खाद बनाइएगा। इसका भी बेनिफिट है। बेनिफिट ये है कि जब हम लोग नदी, तालाब या गंगा जी किसी भी चीज़ में प्रवाहित करेंगे, नदी में प्रवाहित करेंगे तो उससे वातावरण प्रदूषित होता है। तो ये भी आप करने से बचेंगे। अपने आसपास के नदी तालाब को प्रदूषित नहीं करेंगे, घर का चीज़ घर में ही रीयूज कर लेंगे और उससे हमारा प्लांट भी तेज़ी से ग्रो होगा। प्लांट के लिए vermicompost बहुत ज़रूरी है, तो आपको ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं समय को ना गवाते हुए। मैं हूं कल्पना शर्मा और स्वागत करती हूं आप लोगों का kalpana imagin चैनल पर। तो चलिए शुरू करते हैं।
compost बनाने के लिए हमको सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है बिन की। तो मैंने ये थर्माकोल के बड़े बड़े कंटेनर ले लिया है जो मछली वाले से मुझे आसानी से मिल गया। <clears throat> आप देख सकते हैं ये एक बड़ा ली हूँ जिसमें मैं सब्जियों गोबर का स्पेशली बनाऊंगी, और एक मैं छोटा कंटेनर ली हूँ जिसमें मैं पूजा की सामग्री जो निकलता है उसका स्पेशल बनाऊंगी। आप किसी भी चीज़ में बना सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो, बाल्टी में, जिस चीज़ में। देख सकते हैं ये छोटा कंटेनर मैं इसमें जो पूजा की सामग्री निकलती है उसका मैं इसमें बनाऊंगी सेपरेट। दो कंटेनर में मैं compost बना करके आपको दिखाऊंगी, तो आप बने रहिए वीडियो के अंत तक, स्किप मत कीजिए। ये वीडियो बहुत काम की है और जो गार्डनिंग करते हैं उनको तो ज़रूर देखना चाहिए और ये खाद बनाना चाहिए बहुत ही आसान तरीके से। तो अंत तक बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा और बताइएगा कि कैसा लगा आपको।
तो आप देख सकते हैं ये किचन वेस्ट है जो सब्जियों के छिलके हैं, जो हमारे किचन से निकलते हैं। मटर के हो गया, छेमी के हो गए, मतलब अथी हो गया। ये प्लांट वगैरह के कटिंग है जो मैं कटिंग करते रहती हूँ हमेशा जब बढ़ जाते हैं ब्रांचेस। ये पूजा की सामग्री है जो हमारे पूजा घर से निक, में से निकलती है। इसमें से मैं छाँट लूँगी, जो गलने वाला है उसको यूज करूँगी, जो नहीं गलने वाला है उसको नहीं यूज करूँगी। जैसे कि मिट्टी के दिए आप जानते ही होंगे, मिट्टी के दिए तो गलेंगे नहीं तो उसको मैं अलग कर लूँगी, माचिस वगैरह को रहने दूँगी। और इसमें तो सबसे बढ़िया खाद बनाने में ये हमको देखना है कि देवदार की लकड़ी है। आप देख सकते हैं ये मैं खाद बनाई हुई हूँ पूजा की सामग्री का, ये दो महीना पहले बनाई थी, आप देख सकते हैं। मैं इसको इसी में मिक्स करूँगी, फिर मैं सूखी मिट्टी ले लूँगी, इसको यूज करूँगी। इसको यूज करने से क्या होगा, हम जो खाद बनेगा वो बदबू नहीं करेगा। अब ये कुछ गोबर है जो मैंने कॉलोनी में से ही ले आई हूँ। तो इन सब का मिक्स करके मैं दो कंटेनर में आपको compost बना करके दिखाऊंगी, तो आप वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। आप देख सकते हैं जितना चाहे आप किचन वेस्ट हो गया, गोबर हो गया, आप यूज कर सकते हैं। जितना ज़्यादा बनाइएगा उतना खाद बनेगा। तो इन दोनों कंटेनर में मैं आपको जो खाद होता है, गोबर का खाद होता है, मैं बना कर के दिखाऊंगी।
इस कंटेनर में हमने बड़े बड़े होल कर लिए हैं ताकि पानी आसानी से बाहर निकले और जो खाद तैयार करेंगे वो सड़े नहीं, गले नहीं, मतलब ख़राब नहीं हो। फिर सबसे पहला लेयर हम लोग बिछाएंगे इसमें सूखे पत्ते। सूखे पत्ते को स्टोर करके मैंने रखा था, मतलब इसी के लिए, तो मैं उसको सबसे पहले लेयर में बिछा दूंगी। अब हम इसमें ये जो प्लांट का कटिंग मैं करती हूँ उसके पत्ते को स्टोर करके रखती हूँ, ब्रांचेस को स्टोर करके रखती हूँ, उन सबको वो लेयर में बिछा रही हूँ। मैं फेंकती नहीं हूँ, वो मेरा सारा खाद बनाने में यूज हो जाता है। तो प्लांट मेरे का कटिंग घर का घर ही में रह जाता है। <clears throat> अब इसमें मैं गोबर ऊपर से एक लेयर बिछा दूँगी। आप देख सकते हैं कितना ही सिंपल ये है खाद बनाना, कोई उतना मेहनत का काम नहीं है। इसमें अब मैं गोबर की एक लेयर बिछा दूंगी। मेरे कॉलोनी में गाय लोग बहुत पाले हुए हैं तो मुझे आसानी से गोबर मिल जाता है, मैं गोबर ले आती हूँ। फिर मैं इसमें कागज़ के कुछ टुकड़े टुकड़े करके डाल दूँगी। टुकड़े टुकड़े करके डालने से आसानी से गलेंगे। और जो जो मैं इसमें मतलब मैं हो गई चाहे आप हो गई, जो भी इसमें सामग्री यूज कीजिएगा, डालिएगा मटेरियल, उन सब में जो भी पाया जाता है calcium, vitamin C, carbon, iron, जो भी पाया जाता है वो सब आपको प्लांट में मिलेगा खाद जब बनेगा तब। फिर अब इसमें हम सूखी मिट्टी डाल देंगे, एक लेयर सूखी मिट्टी डाल देंगे। सूखी मिट्टी इसलिए डालेंगे कि बदबू नहीं देगा और जब ये गलेगा तो अच्छे तरीके से गलेगा, ख़राब नहीं होगा, सड़न की बदबू नहीं आएगी। <clears throat> इसके लिए हम कोई भी फर्टिलाइज़र यूज नहीं करेंगे और छाछ हो गया, दही हो गया, वो सब कुछ नहीं। अब इसमें सब्जी के टुकड़े मैं ऐड करूँगी।
स्टोर करके रखती हूँ। ये सारे सब्ज़ी के आप देख सकते हैं किचन वेस्ट से जो निकलता है, मैं वही स्टोर करके रखती हूँ। किचन हो गया, मटर का झेमी हो गया, वो सबको एक लेयर अब इसमें ऊपर से बिछा दूँगी। अंडे के छिलके मैं नहीं लेती हूँ क्योंकि मैं अंडे नहीं खाती उतना और मेरे घर में अंडे आते नहीं। आप अगर अंडे खाते हैं, आपके पास अवेलेबल है अंडे के छिलके तो आप ले सकते हैं। अंडे के छिलके से काफ़ी बेनिफिट मिलता है खाद में, उसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है जो प्लांट के लिए बहुत अच्छा होता है, तो आपको लेने चाहिए। अब मैं इसमें फिर से एक लेयर गोबर की बिछा दूँगी। आप देख सकते हैं एक लेयर मैं फिर से इसमें गोबर की ऊपर से इसमें अच्छी तरीके से फैला दूँगी पूरी कंटेनर में। और फिर से एक लेयर इसमें सूखे पत्ते। यही प्रोसेस आपको बार बार करना है। और जितना ज़्यादा आपके पास किचन वेस्ट हो गया, गोबर हो गया है, उतना ज़्यादा आप layer by layer layer by layer बिछाते जाइएगा। अगर सूखे पत्ते में लकड़ी वगैरह के टुकड़े रह जाते हैं तो घबराना बिल्कुल भी नहीं है। जब हमारा खाद तैयार होगा तो उस समय छांट करके अलग कर लेंगे, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा खाद में। फिर अब ऊपर से एक लेयर मिट्टी के बिछाएँगे। मिट्टी लेयर बाय लेयर डालने से क्या होगा ना कि जो खाद तैयार होगा वो भुरभुरी टाइप के होगा और ये सड़ेंगी नहीं, ख़राब तरीके से नहीं बनेंगे, अच्छे तरीके से बनेंगे, बदबू ज़्यादा नहीं देंगे। तो इसीलिए मिट्टी की लेयर बिछा दिए। इसी में जब सारा लेयर हम लोग बिछा लेंगे तो केचुए डलाता है। मैं केचुए ऐड नहीं करती हूँ, मुझे पसंद नहीं है। अब मैं फिर से इसमें गोबर ऐड कर दूँगी, ऊपर से एक सतह फिर से गोबर मैं बिछा दूँगी अच्छे तरीके से कंटेनर में पूरी फैला करके, ताकि ये हमारा खाद अच्छी तरीके से तैयार हो। मैं भरपूर मात्रा में इसमें गोबर यूज कर रही हूँ। जब मिल जा रहा है तो क्यों ना लाभ उठाएँ। हमारे किसान भाई तो ज़मीन पर ही बनाते हैं ये फर्टिलाइज़र हो गया, जो खाद हो गया, और खेत वगैरह में ट्रैक्टर का ट्रैक्टर जाता है, आप देखते होंगे अगर गांव से बिलोंग करते हैं तो। तो इस कंटेनर में मैं फिर से सब्जी के छिलके वगैरह को जो स्टोर करके रखी हूँ वो एक लेयर फिर से मैं इसमें बिछा दूँगी। और ये फिर से ग्रीन वेजिटेबल्स के छिलके हैं, ये आज का है कल का है, इसको मैं फिर से ऊपर से एक लेयर डाल दूँगी। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग खाद हमारा बनके तैयार होगा। इसको मिट्टी में कितना मिक्स करना है कितना नहीं करना है उस पर मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगी, अगर आपको देखना है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसमें फिर से एक लेयर मैं मिट्टी के बिछा दूंगी। मार्केट में जो फर्टिलाइज़र हम लोग ख़रीद के लाते हैं उसमें पैसे लगते हैं। अब ये देख करके आप बताइएगा कि कितने पैसे इसमें लगेंगे। मुझे तो भाई पैसे नहीं लग रहे, ये मेरा फ्री का है, जीरो बजट में है।
फिर अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। पानी उतना डालना है ताकि मिट्टी गीली हो सके, ज़्यादा मात्रा में पानी नहीं डालना है, बस मिट्टी गीली रहे उतना मात्रा में पानी डालना है ताकि यह अच्छे तरीके से सड़ जाए। और एक महीने, डेढ़ महीने, दो महीने पर इसको चला देना है। हल्की चलाना है, चला भी सकते हैं, नहीं भी चला सकते हैं, उतना ज़रूरी नहीं है। इसको अब हम कवर करके छोड़ देंगे। क्योंकि ये थर्माकोल के कंटेनर में है तो धूप में भी रहेगा तो हम कोई दिक्कत नहीं है। धूप में भी रख सकते हैं, छाँव में भी रख सकते हैं, ढक करके रखिएगा, दो महीने बाद बिना ढके हुए भी रख सकते हैं। अब मैं इस दूसरे कंटेनर में भी होल कर ली हूँ जिससे कि पानी आसानी से ड्रेनेज हो, सड़े नहीं खाद बनते वक्त। अब इसमें मैं, मैं खाद बनाने का प्रोसेस शुरू करूँगी। तो सबसे पहले जो पूजा की सामग्री को इकट्ठा करके स्टोर करके रखी हूँ <clears throat> उसमें से मैं दिए को छाँट लूँगी, क्योंकि दिए नहीं गलते हैं। माचिस वगैरह रहने दूँगी, इससे अच्छा ही है। अब सबसे पहला लेयर इसमें फिर से मैं सूखे पत्ती को बिछाऊँगी। इसमें मैं वेजि वेजिटेबल ऐड नहीं कर रही हूँ। इसका ये कारण है कि मेरे पास वेजिटेबल के जो छिलके वगैरह है पहले मैं उसमें स्टोर कर दी हूँ, ख़त्म हो गया है। अगर रहता भी तो प्याज अनी जो गार्लिक के छिलके हो गया उन सबको छोड़कर जो सिर्फ वेजिटेबल जैसे मटर के छिलके हो गए, फ्रूट के छिलके हुए, जूठा नहीं रहे तो उसी को मैं ऐड करती। तो अब मैं इसमें गोबर की एक लेयर बिछा दूँगी। अब ये पूजा की जो सामग्री मेरा बचा हुआ है, निकला हुआ है, इसको मैं प्रवाहित न करके मैं अपने घर में ही खाद बनाऊँगी। इससे हमारा पर्यावरण भी सुरक्षित रहेगा। तो इसका एक लेयर मैं इस पर बिछा दी हूँ। अब ये जो मैं पूजा की सामग्री से मैंने खाद तैयार किया था, ये दो महीने पहले मैंने सेट किया था। आप देख सकते हैं कितने अच्छा तरीका से ये दो महीने में ही हो गया है। इसको मैं इसी में मिक्स कर दूँगी ताकि ये जो मेरा खाद बने ये अच्छी तरीके से बने और अच्छा, ज़्यादा अच्छा बने। तो मैं इसी में इसको ऐड कर दूँगी मिट्टी के बदले। अब इसमें मैं फिर से गोबर ऐड करूँगी। ये जो मेरा खाद तैयार होगा, ये मैं शुभ प्लांट जैसे होता है, मनी प्लांट हो गया, आपका शमी प्लांट हो गया, तुलसी का प्लांट हो गया, उस सब में मैं डालूँगी। अब फिर से मैं इसमें पूजा की सामग्री को ऐड करूँगी। आप देख सकते हैं लेयर बाय लेयर मैं डालते जा रही हूँ। आप इसको किसी भी चीज़ में बना सकते हैं, आप प्लास्टिक के बोरी में बना सकते हैं, आटा के पैकेट में भी बना सकते हैं, आप जिस भी चीज़ में बना ना चाहें बना सकते हैं। बहुत ही आसान है, कोई उतना मुश्किल काम नहीं है। पहले मैं खरीदती थी पर मुझे कम पड़ने लगा तो मैं घर में ही बनाना शुरू कर दी और इससे मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी मिला। मेरा खुद का मेहनत का काम अच्छा लगता है सबको। अगर आप खुद से मेहनत करके कोई चीज़ बनाते हैं तो मार्केट से ख़रीद के लाएँ तो उतना। अब इसमें मैं कागज़ के टुकड़े को फिर से ऐड कर दूँगी और ऊपर से मैं पानी से इस मिट्टी को गीली कर दूँगी। पानी उतना डालना है जितने की गीली हो सके और और समय समय पर पानी डालते रहना है ताकि गीली रहे, सूखे नहीं, ताकि जल्दी गलेंगे। इसको गलने में छः महीने लग जाते हैं। आप बीच बीच में चलाते रहिएगा। आप इसको सेट करके रख देंगे। इसको।
चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा खाद पाएँ तो दो महीना पर, तीन महीना पर फिर से सेट करते रहें ताकि आपका तैयार रहे। आप देख सकते हैं ये छः महीना पहले मैंने तय सेट किया था जो अब तैयार है एक कंटेनर में। आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये तैयार हुआ है हमारा खाद। भुरभुरी है, मुलायम है, प्लांट में डालने लायक एकदम तैयार है। इसको मैं मिट्टी में मिक्स करके जब प्लांट लगाना होता है तो डालती हूँ और इतना ज़्यादा है। आप देख सकते हैं ये कंटेनर में मैंने मिक्स करके मिट्टी में इस खाद को रख ली हूँ, स्टोर करके रख ली हूँ। जब मुझे प्लांट लगाना होता है इसमें से निकालती हूँ, लगाती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना आसान है। तो मेरी यही ये वीडियो बनाने का कारण है कि जो भी माताएँ बहनें।